नमस्कार, मैं हूं कृष्ण मोहन मिश्रा और आप देख रहे हैं News4Nation. आज हमारे साथ बात करने के लिए उत्तर प्रदेश के काबीना मंत्री Swami Prasad Maurya जी हैं। आइए इनसे बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा चुनाव को लेकर के भारतीय जनता पार्टी की क्या तैयारी है, क्या रणनीति बना के 2022 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जा रही है। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत आपका स्वागत है।
पहली बात तो ये कि चुनाव की तैयारी के परिप्रेक्ष्य में जो सभी राजनीतिक पार्टियां सक्रियता दिखाती हैं, उसी सक्रियता के साथ भारतीय जनता पार्टी भी अपनी चाक चौबंद तैयारी में लगी हुई है। और चूँकि भारतीय जनता पार्टी वर्ष के बारहों महीने किसी न किसी मुद्दे के साथ, कल्याणकारी योजना के साथ, विकास के साथ या कार्यक्रम के साथ जनता के बीच में बनी रहती है और इसलिए भारतीय जनता पार्टी को अलग से कोई बहुत तैयारी की आवश्यकता नहीं पड़ती। हमेशा हम जनता के बीच में रहते हैं और आज भी जनता के बीच में हैं, आगे भी जनता के बीच में काम करते रहते हैं। तो इसलिए हमारे लिए चुनाव बहुत ज़्यादा उसके लिए अलग से कोई तैयारी की आवश्यकता नहीं पड़ती है। सामान्य तौर से जो हमारी तैयारियां चलती रहती हैं, हम उसी के बलबूते पर चुनाव जीतेंगे।
जी सर, जिस तरीके से देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला करते हुए सिर्फ अखिलेश यादव दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने विजय रथ यात्रा की भी शुरुआत करी है और 400 के पार जाने की बात, जबकि 403 सीटें हैं सिर्फ विधानसभा में।
जब हवा में ही बोलना है तो कोई भी आंकड़ा दिया जा सकता है और जो सोच समझ के बोला जाता है तो आंकड़ा भी सही होता है। अब आप इसी से अंदाज़ा लगाइए, जब 403 विधानसभा है और वो 400 से ज़्यादा सीटें खुद अकेले जीत रहे हैं, तो ये तो मुंगेरी लाल के हसीन सपने के सिवाय और कुछ नहीं है। सपना देखना भी चाहिए, सपने हसीन होते भी हैं, लेकिन जब आदमी होश में आता है और आँख खुलती है तो सपने गायब हो जाते हैं। तो अखिलेश जी का साथ भी यही है। अभी सपने बहुत अच्छे लग रहे हैं, कहने में भी सुनने में भी, लेकिन जब परिणाम आएंगे तो स्वाभाविक रूप से होश उनके रफू चक्कर हो जाएंगे।
सर, आपके पार्टी में आपके सहयोगी रहे हैं ओम प्रकाश राजभर, जिन्होंने हाल ही में भी अखिलेश यादव से हाथ मिलाया है, तो क्या लगता है सर, अखिलेश यादव को मजबूती मिलेगी?
पहली बात तो अभी ओम प्रकाश राजभर जी का कोई अंतिम फैसला नहीं हुआ और जब तक कोई अंतिम फैसला उनका नहीं हो जाता है तब तक अभी उनके किसी निर्णय को माना जाना उचित नहीं होगा। अभी 27 दूर है और 27 को उनका अंतिम फैसला होना है।
तो सर, जैसे ओम प्रकाश राजभर जी मेरे से बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि दो हेलीकॉप्टर उन्होंने बुक कराया है, तो क्या ऐसा भी हो सकता है कि दूसरे वाले हेलीकॉप्टर में कोई bjp का बड़ा नेता जो है मऊ पहुंचे?
अब ये तो मैं नहीं कह सकता ओम प्रकाश जी आ, क्या सोच रहे हैं, क्या निर्णय ले रहे हैं, क्या करने वाले हैं, तो इसका जवाब सही मायने में ओम प्रकाश राजभर ही दे सकते हैं। उनके सिवा और कोई इसका जवाब हम समझते हैं देने कोई औचित्य नहीं उठता है।
क्योंकि ओम प्रकाश राजभर जी लगातार bjp नेताओं के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव जी के संपर्क में लगातार बने हैं। जिलों में वो दौरे पे जाते हैं तो वहाँ पे bjp मंत्री के साथ चाय भी पीते हैं। तो क्या सर ऐसा हो सकता है कि आने वाले 27 तारीख को ओम प्रकाश राजभर bjp में वापसी कर लें?
नहीं, मैंने खुद कहा ना कि अभी ओम प्रकाश राजभर जी स्वयं असमंजस की स्थिति में है, कहाँ आना है कहाँ जाना है कुछ नहीं तय कर पा रहे हैं। इसीलिए कभी bjp का मोह उनको दिखाई पड़ता है तो कभी सपा का मोह दिखाई पड़ता है, कभी ओवैसी से हाथ मिलाते हैं तो कभी बाबू सिंह कुशवाहा से हाथ मिलाते हैं। इसलिए किंग कर्तव्य विमूढ़ की हालत में अभी ओम प्रकाश राजभर जी हैं।
सर, अगर बात करें प्रियंका गांधी की तो उन्होंने 40% आरक्षण दिया है महिलाओं को विधानसभा चुनाव लड़ाने के लिए, और वो कह रही हैं कि हम घोषणा नहीं, हम प्रतिज्ञा यात्रा निकाल रहे हैं और हमारी प्रतिज्ञा है, उन्होंने लैपटॉप, मोबाइल, स्कूटी देने का पहले से ही फैसला कर लिया है।
देखिए, हवाई घोषणा तो कुछ भी हो सकती है। कांग्रेस कोई नई पार्टी नहीं है। आज़ादी के बाद लगातार बयालीस साल तक सत्ता शासन में रही है और केंद्र और प्रदेश में दोनों जगह कांग्रेस सरकारें रही हैं। आज तक तो चालीस फीसदी महिलाओं को टिकट कभी दिखाई नहीं पड़ा। छत्तीसगढ़ में इनकी सरकार है, पंजाब में इनकी सरकार है, राजस्थान में इनकी सरकार है, वहाँ पर भी चालीस फीसदी का फॉर्मूला नहीं दिखाई पड़ा। इन जहाँ जहाँ कांग्रेस सरकारें हैं वहाँ ना फ्री में कोई स्कूटी दिखाई पड़ रही है, ना लैपटॉप दिखाई पड़ रही है। तो जब पूर्व से उनकी जहाँ सरकारें हैं वहाँ इनकी घोषणाओं का कहीं अता पता नहीं है, तो उत्तर प्रदेश की जनता कैसे यकीन कर लेगी कि यहाँ पर लागू करेंगी? जहाँ सरकार है वहाँ लागू है नहीं, और यहाँ करेंगी जब सरकार बनी तो हम लागू करेंगे। तो स्वाभाविक रूप से ये विरोधाभासी उनका बयान है। व्यवहार में कुछ है, दिखावे में कुछ है। जनता सब जानती है कि वाकई में अगर इनकी नीयत साफ होती तो अभी कुछ दिन पहले तीन प्रदेशों में चुनाव हुए हैं, वहाँ पर चालीस फीसदी टिकट का फार्मूला दिखाई पड़ा होता, या वहाँ सरकारें हैं तो वहाँ स्कूटी और लैपटॉप बढ़ता होता। इसलिए इस घोषणा को उत्तर प्रदेश की जनता कतई संज्ञान नहीं लेगी, एक सिरे से इसको नकारेगी।
तो ये थे हमारे साथ Swami Prasad Maurya जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि कांग्रेस ज़मीनी स्तर पे कोई काम नहीं कर रही है, हवा हवाई फैसले हैं उसके, जहाँ पे उसकी सरकार है ना तो वहाँ पे स्कूटी है और ना वहाँ स्मार्टफोन है। मिलवाते हैं आपको एक नए चेहरे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।